हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप Pregnancy प्लान कर रही हैं तो आपके लिए ये जानना बेहद इंपॉर्टेंट है कि हमें कौन सी चीज़ें खानी है और कौन सी चीज़ें नहीं खानी है। फ्रेंड्स, मैं आज बात करने वाली हूँ कुछ सब्जियों के बारे में, क्योंकि फ्रेंड्स हमारे इंडिया में बिना सब्जी के कोई भी खाना कंप्लीट नहीं होता है। चाहे वो हम कैसे भी खाना बनाएं, हम कुछ ना कुछ ऐसे सब्जियों का प्रयोग करते ही हैं और सब्जियों के अंदर विटामिन्स बहुत अच्छा होता है जो हेल्थ के लिए भी बहुत बेनिफिशियल है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप Pregnancy प्लान कर रही हैं तो उस वक्त आपको कुछ सब्जियों को नहीं खाना चाहिए, क्योंकि कुछ सब्जियों के अंदर काफ़ी ज़्यादा ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो आपकी Pregnancy को लॉस कर सकते हैं। तो इम्पॉर्टेंट ये है आपके लिए जानना कि आपकी इनफर्टिलिटी को ना बढ़ाते हुए आपको कंसीव जल्दी से हो जाए, हेल्दी हो जाए और बहुत ही ज़्यादा सेफ रहे। तो इसके लिए जो मैं आगे कुछ वेजिटेबल्स बताने वाली हूँ, ये प्रमुखता से आपको इग्नोर करना चाहिए। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले नंबर पे आता है ब्रिंजल। ब्रिंजल यानी बैगन का सेवन करना। यूँ तो कई सारे महिलाओं को बैगन पसंद होता है, बैगन खाने से महिलाओं को कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि हर किसी महिला को बैगन सूट करता हो। बैगन बहुत ज़्यादा एलर्जिक एलिमेंट से भरपूर होता है, जिसकी वजह से कई सारी महिलाओं को इसको लेने से एलर्जी हो सकती है। कई बार ऐसा भी होता है फ्रेंड्स कि इसमें जो तत्व मौजूद होते हैं वो Pregnancy को रोक देते हैं, इसीलिए आपकी Pregnancy ख़राब ना हो, आप Pregnancy प्लान कर रही हैं और स्टार्टिंग फेज़ में ही अगर आप ये सारी चीज़ें लेती हैं तो आपके गर्भधारण न होने का रीज़न बन सकता है। इसीलिए बैगन का सेवन या आप करती हैं तो कम कर दीजिए, या फिर आप बैगन का सेवन बिल्कुल ही बंद कर दीजिए, या कटे हुए बैगन बहुत देर तक रखकर फिर बनाने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। ताज़ा बैगन जिसके स्टेम काफ़ी ज़्यादा हरे होते हैं, वैसे बैगन जो होते हैं वो अच्छे होते हैं, लेकिन जिसके स्टेम भूरे रंग के हो जाते हैं वो थोड़े पुराने बैगन होते हैं, पुराने पेड़ के होते हैं और वो आपको फ़ायदा नहीं नुकसान पहुंचाएंगे। दूसरी कि जो बैगन आप परचेस करती हैं उसके अंदर बीज कम होने चाहिए। अगर बीज ज़्यादा होगा तो हाईली एलर्जिक होगा उसमें, जिसकी वजह से भी आपकी बॉडी रिएक्ट कर सकती है, Pregnancy कंसीव होने में दिक्कत होगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस पर बारीकी से ज़रूर आप ध्यान दीजिए। दूसरी जो वेजिटेबल है वो है फ्रेंड्स पालक। जो स्पिनच होता है इसके अंदर बहुत ज़्यादा पेस्टिसाइड्स यूज़ किए जाते हैं। वैसे तो जो स्पिनच होता है, पालक होता है, इसमें बहुत हाईली आयरन होता है जो आपके शरीर में आयरन की वजह से खून की मात्रा को अच्छा रखता है। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा पालक का सेवन करती है वीक में चार से पाँच दिन, तो वो अच्छा नहीं होगा, फ़ायदा होने के बजाय वो नुकसान पहुंचाने लगेगा। Because कोई भी चीज़ अगर आप सीमित लेते हैं, नियमित लेते हैं, तभी वो फ़ायदा करता है। अगर उसका मात्रा, अगर उसकी चीज़ की लेने की आपको किस तरीके से उसका बेनिफिट ऑफ सोर्सेस है वो पता नहीं होगा तो वो कभी-कभी उल्टा भी रिस्पॉन्ड कर देता है। इसलिए स्पिनच में बहुत ज़्यादा जो है पेस्टिसाइड्स यूज़ करने की वजह से ये इनफर्टिलिटी रेशियो को हाई कर सकता है। स्पिनच का सेवन वीक में दो बार ही करिए, उससे ज़्यादा आपको करने की आवश्यकता नहीं है। उसको अच्छे से साफ करिए, वॉश करिए, हो सके तो कुछ देर नमक के पानी में रखकर छोड़ दीजिए, जिससे कि पेस्टिसाइड्स के जो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होते हैं वेजिटेबल्स पे वो ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको पत्ता गोभी हो गया, फूल गोभी हो गया, इसमें भी बहुत अधिक पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल किया जाता है, कि इनफर्टिलिटी को और भी इंक्रीज़ कर सकता है।
ये आप इनफर्टिलिटी।
इसलिए इस सब्जियों का भी सेवन आप बहुत ही कम करिए। इसके अलावा फ्रेंड ड्रम स्टिक नाम आपने सुना होगा, सोजन का सब्जी भी इसे कहा जाता है, सूजना फली के नाम से भी हम जानते हैं। तो ये जो ड्रम स्टिक होता है ये वैसे तो बहुत अच्छा होता है, इसके जो स्टीम्स होती हैं, इसके जो लीव्स होते हैं वो सब कारगर होते हैं, फ़ायदेमंद साबित होते हैं, बट ये काफ़ी गर्म तासीर का होता है। अगर बॉडी में हीट काफ़ी ज़्यादा होगा तो आपका Implantation ख़राब हो सकता है। इसलिए सूजा फली यानी सोजन का सेवन जो है वो बहुत ही लिमिटेड करिए। बहुत सारी महिलाएं जो बिहार में रहती हैं, यूपी में रहते हैं, ऐसे जगह पे, एरिया पे स्वजन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। तो ये इस जो स्वजन ड्रम स्टिक का इस्तेमाल है उसको आपको कम करना है। सांबर्स वगैरह में भी आपने देखा होगा डाला जाता है, बहुत प्रायोरिटी दी जाती है साउथ इंडियन फूड्स में भी। तो आप इसका सेवन कम करिए या फिर बंद कर दीजिए, क्योंकि ये बहुत गर्म होता है तो ये आपके फर्टिलिटी को बिल्कुल भी सही नहीं रख पाएगा अगर आप Pregnancy प्लान कर रही हैं। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स पपीता, कच्चा पपीता स्पेशली ना ही प्रेग्नेंट वुमेन को खाना चाहिए, ना ही Pregnancy प्लान कर रही महिला को लेना चाहिए, क्योंकि कच्चे पपीते के अंदर लेटेक्स की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और ये जो है आपके ओवरी को, आपके यूट्रस को काफ़ी स्टिमुलेट करता है, जो कि पीरियड्स को बढ़ावा देती है। तो अगर बाय the way आपको Pregnancy रुक चुकी है, आपका Implantation हो रहा है, इस समय आपका जो यूट्रस है वो काफ़ी ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन में आ जाएगा, स्टिमुलेट हो जाएगा, तो ये पीरियड्स को आपके इन्हांस करेगा, जिसकी वजह से पीरियड्स हो जाएंगे, तो Implantation फेल हो जाएगा। तो इस वजह से भी आपको बिल्कुल भी कच्चे पपीते का सेवन नहीं करना है। कच्चा पपीता भी बहुत ज़्यादा हाईली जो है सब्जियों में इस्तेमाल किया जाता है, बिहार में, यूपी में, इस तरीके के क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करने वाली सब्जियां हैं और इसको कई लोग सैलेड के तौर पे भी खाना पसंद करते हैं। तो कच्चे पपीते का सेवन अगर आप Pregnancy प्लान कर रही हैं आप बंद कर दीजिए। उसके अलावा फ्रेंड्स आप पानी अच्छे से पिए पीजिए, रोज़ एक्सरसाइजेस करिए, माइंड पॉजिटिव रखिए और छोटे मोटे टिक एंड ट्रिप्स से आप बहुत ईजिली कंसीव कर लेंगे। तो उम्मीद करती हूँ छोटी सी वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपके दिल से शुक्रिया और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले जरूर। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इंफॉर्मेटिव टॉपिक के साथ। अपना पूरा ध्यान रखिए। टेक केयर दोस्तों, thanks for watching.